How to change blogger theme. दोस्तों, अगर आपकी WEBSITE blogger पर है और आप चाहते हैं blogger की थीम को चेंज करके Custom Blogger Theme इंस्टॉल करना, तो इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to install custom blogger template. तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर मैंने blogger डैशबोर्ड को ओपन किया हुआ। अगर मैं इस व्यू ब्लॉग पर क्लिक करता हूँ तो आपको मेरी वेबसाइट का लुक कुछ इस तरह को देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर blogger का जो डिफॉल्ट टेम्पलेट होता है उसी को मैंने यहाँ पर यूज किया है। तो ऐसे में हम इस डिफॉल्ट थीम को चेंज करेंगे और यहाँ पर Custom Blogger template या थीम को इंस्टॉल करेंगे। तो इसके लिए हम blogger के डैशबोर्ड में आ जाते हैं। Blogger के डैशबोर्ड में आने के बाद आपको यहाँ पर जो थीम का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर थीम पर क्लिक करना होता है। जैसे ही थीम पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको कस्टम मॉडिफाइड जो ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर आपको एक एरो दिख रहा होगा, आपको इस एरो पर क्लिक करना है। एरो पर क्लिक करने के बाद आपको जो रिस्टोर का ऑप्शन दिख रहा है, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपलोड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही अपलोड पर क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ फाइल ओपन हो चुकी है। यहाँ से अब आपको उस थीम को सेलेक्ट करना है जो आप blogger पर अपलोड करना चाहते हैं या फिर इंस्टॉल करना चाहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक blogger की थीम है मेडियन you आई 1.7। तो मैं इसे blogger पर अपलोड करना चाहता हूँ तो यहाँ पर सेलेक्ट कर दूंगा, लेकिन मैं इसे नहीं सेलेक्ट करना चाहता हूँ। तो इसके लिए मैं यहाँ पर आ जाता हूँ फाइल्स में। फाइल्स में आने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर मेरे पास एक थीम है जिसका नाम आप देख सकते हैं it a girls. तो हमें इसी वाली थीम को अपलोड करना है, लेकिन ये वाली जो थीम है blogger से रिस्टोर करने पर डायरेक्टली शो नहीं हो रहा। ऐसे में आपको क्या करना है, तो दोस्तों एक चीज़ आपको बता दें, जैसे ये वाली थीम मुझे शो हो रही है लेकिन ये वाली थीम नहीं शो रही। ऐसा क्यों हो रहा है तो आपको बता दें, यहाँ पर आप अगर देखेंगे तो ये वाली जो फाइल है एक्सएमएल फाइल है, जबकि ये वाली फाइल जो है जिप फाइल है। तो हमें क्या करना होगा, blogger पर थीम अपलोड करने से पहले जो भी जिप फाइल आपके पास है उसे एक्सट्रैक्ट करके आप एक्सएमएल फाइल में पहले कन्वर्ट करेंगे। तो ऐसे में आपको जिप फाइल को एक्सएमएल फाइल में कैसे कन्वर्ट करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर फाइल पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आप राइट क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे एक ऑप्शन आ चुका है एक्सट्रैक्ट ऑल। तो हम एक्सट्रैक्ट ऑल पर जब क्लिक कर देते हैं तो उसके बाद यहाँ पर एक्सट्रैक्ट लिखा हुआ है, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए अभी ये जो फाइल है एक्सट्रैक्ट फाइल से बाहर हो चुकी है और यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे तो ये वाली जो फाइल है यहाँ पर आप देख रहे होंगे it's a girl वो लिखा हुआ है। तो हम इसी फाइल को अपलोड करेंगे। अगर हम यहाँ पर क्लिक करके इसकी डिटेल चेक करते हैं तो आप देखेंगे अभी ये जो फाइल है जिप फाइल से एक्सएमएल फाइल में कन्वर्ट हो चुका है। यहाँ पर आप पढ़ भी सकते हैं लिखा हुआ डॉक्यूमेंट एक्सएमएल।
तो अब इस फाइल को आप blogger पर अपलोड कर सकते हैं। इससे पहले ये वाली फाइल जो है रिस्टोर blogger template करने पर ये शो नहीं कर रहा था, लेकिन अब शो करेगा। अब हम दोबारा से अपनी blogger की वेबसाइट पर जाते हैं। यहाँ पर जो आपको रिस्टोर का ऑप्शन दिख रहा है, आपको रिस्टोर पर क्लिक करना है और अपलोड पर दोबारा से क्लिक करना है। तो आप दोबारा से क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर इट्स एक गर्ल लिख कर आ चुका है, क्योंकि यहाँ पर हमने इस फाइल को एक्सट्रैक्ट कर दिया। तो ऐसे में आपको जब भी कोई blogger पर थीम अपलोड करें तो आप पहले जिप फाइल से एक्सट्रैक्ट करके उसको एक्सएमएल फाइल में कन्वर्ट कर लें। कन्वर्ट करने का तरीका अभी आपको पता है। अब चलिए हम इसको डबल क्लिक करते हैं और फिर से डबल क्लिक करते हैं। तो ये वाली जो फाइल है आपको एक्सएमएल फाइल दिख रही होगी, तो इसको हम सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद ओपन पर क्लिक कर देंगे। तो अभी आप यहाँ पर लेफ्ट साइड कॉर्नर पर देखेंगे थीम जो है रिस्टोरेड थीम हो चुकी है। जब रिस्टोरेट हो जाएगा तो आप यहाँ पर देखेंगे तो अभी ये वाली थीम कुछ इस तरह दिख रही है। अब हम इसको रिफ्रेश करते हैं तो देखिएगा ये चेंज हो जाएगा, क्योंकि हमने blogger में custom theme को अपलोड कर दिया है। तो अभी आप देख सकते हैं अभी हमने जो blogger में custom theme अपलोड किया है उसका लुक कुछ इस तरह से आ रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आप blogger में custom theme बहुत ही आसानी से अपलोड कर सकते हैं। अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Thank you for watching.